हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग का Surya Technical चैनल में स्वागत है दोस्तों। आज से मैं लाइव क्लास शुरू कर दिया हूं दोस्तों, और लाइव क्लास शुरू करने का मतलब है जितने स्टूडेंट्स हैं उसको पढ़ने पर थोड़ा ध्यान देना है, क्योंकि बैठने से काम नहीं चलेगा। काउंसलिंग के इंतजार में रहिएगा तो आपका पढ़ाई भी पूरा ठप हो जाएगा। सबसे पहली बात, अगर मैं किताब से पढ़ाऊँगा तो आपको पहला कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हो पाएगा, इसीलिए हम सोचें कि आपको किताब कॉपी पर लिखा हुआ कॉन्सेप्ट से आपको क्लियर कर दें कि आपको कोई दिक्कत नहीं हो दोस्तों, और कोई भी कॉन्सेप्ट आपको पहले ही क्लियर हो जाए दोस्तों। और क्या पढ़ाना है, चलिए आपको कॉपी पे लिखा हुआ पूरी स्टेप बाय स्टेप देखते हैं, पढ़ा देते हैं, और कल से व्हाइट बोर्ड पर व्यवस्था किया जाएगा आपको पढ़ाने के लिए दोस्तों। चलिए आज का फर्स्ट चैप्टर शुरू कर देते हैं, noun. जो मैंने आपको बोला था कि पहला चैप्टर noun पढ़ाएंगे, सो चलिए मैं चैप्टर शुरू कर देता हूँ। चलिए स्टेप बाय स्टेप आपको बताते हैं। तो चलिए आपको noun के बारे में पूरी डिटेल्स बता देते हैं। इंग्लिश ग्रामर यानी कि ये कॉपी में लिखा हुआ है, मैंने जो भी पटना से पढ़कर आया था वो सब इसमें कॉन्सेप्ट पूरी फुल कॉन्सेप्ट क्लियर किया गया है, क्योंकि किताब में वहाँ पे आपको किताब से पूरी कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हो पाएगा कि क्या क्या लिखा हुआ है, पूरी समझ में नहीं आता है, इसलिए मैं कॉपी से आपको पढ़ा रहा हूँ ज़्यादा अच्छा रहने के लिए। देखिए पहला लिखा हुआ है noun. Noun मतलब नाम, नाम मतलब संज्ञा। आपको ऐसे आपको पढ़ना है, सो आपको पूरी कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। और आगे बात कर लेते हैं, ये noun हो गया। अब आगे बात कर लेते हैं noun का definition. A naming word is called noun, यानी कि नामित शब्द को noun कहते हैं। सब लोग पूछेगा कि संज्ञा किसे कहते हैं, तो नामित शब्द को हम लोग संज्ञा कहते हैं। और इसका अगर डिफिनीशन पूछा जाएगा, यानी कि ये तो शॉर्टकट हो गया, किसी से पूछ देगा कि हम लोग noun किसको कहते हैं और इसका डिफिनीशन कैसे पढ़ना है, आपको वो भी बता देते हैं। हम लोग का definition, the name of any person, place, things, animal और कंडीशन is called noun. आपको कॉपी में भी नोट करते चलना है कि संज्ञा किसे कहते हैं। और आगे बात कर लेते हैं, किसी व्यक्ति, वस्तु, जगह, जानवर या स्थिति के नाम को संज्ञा कहते हैं। देखिए कोई कोई छोटा छोटा कॉन्सेप्ट ही क्लियर नहीं हो पाता है, बहुत सारे स्टूडेंट को ये सब भी नहीं आ पाता है। तो और आगे बात कर लेते हैं, संज्ञा के जो भी एग्जाम्पल है, किसी व्यक्ति, वस्तु, जानवर, स्थान आदि के नाम को संज्ञा कहते हैं। इसको कॉपी में नोट कर लेना है, क्योंकि छोटा छोटा चीज़ ही आपको पता नहीं रहता है, जिसके कारण एग्जाम में किसी को नहीं आ पाता है। ज़्यादातर मैट्रिक स्टूडेंट वाले को ये सब उतना भी नॉलेज नहीं रहता है, मतलब आगे चलकर यही noun प्रोनाउन थोड़ा हेवी बन जाता है। देखिए लिखा है दोस्तों example, Ram, Sita, Patna, table, cat, illness, pen, ये सब आपको का noun में आ जाता है, यानी कि संज्ञा इस सबको नाम दिया गया है। और आगे बात लिखा हुआ है कि how many types a noun according to a counting, यानी कि संज्ञा गिनती के अनुसार संज्ञा के कितने भेद हैं। तो there are two types of noun according to counting, यानी कि गिनती के अनुसार संज्ञा के दो भेद होते हैं। पहला होता है काउंटेबल noun मतलब गणनीयवाचक संज्ञा, और दूसरा होता है अनकाउंटेबल noun मतलब अगणनीयवाचक संज्ञा। और आगे भी लिखा हुआ है इसमें कि गणनीयवाचक हो गया, गणनीयवाचक हो गया, और जो कुछ भी कॉन्सेप्ट है आपको यहाँ पे क्लियर बता दिया जाएगा।
तो पहला एग्जाम्पल लिखा है दोस्तों कि the noun which can be counted is called countable noun, यानी कि गणनीय वाचक संज्ञा किसे कहते हैं। अब आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर करना है और पूरा कॉन्सेप्ट आपको लिखते जाना है कॉपी पे, उसे हम लोग गणनीय वाचक संज्ञा कहते हैं। बी में लिखा हुआ है जिसको हम लोग गिनती कर सकते हैं, जैसे कलम को गिनती कर सकते हैं, कॉपी को गिनती कर सकते हैं, ये सब गणनीय वाचक संज्ञा हो गया। और लिखा हुआ है the noun which can be counted is called uncountable noun, जिस संज्ञा को हम लोग गिन नहीं सकते हैं उसको हम लोग अनकाउंटेबल noun कहते हैं। जैसे rice, butter, water, mine, milk, ये सब हो गया अगणनीय वाचक संज्ञा, ये सब हमको गिनती नहीं कर सकते हैं दोस्तों। और आगे बात कर लेते हैं, जो भी है कॉन्सेप्ट आपको कॉपी पर लिखते चलना है। जो अब यहाँ पे लिखा हुआ है how many types a pronoun according to caste, यानी कि जाति के अनुसार संज्ञा के कितने भेद होते हैं। तो there are five types of noun according to caste, यानी कि जाति के अनुसार संज्ञा के पाँच भेद होते हैं। पूरा कॉन्सेप्ट आपको क्लियर करना है क्योंकि कॉपी पे लिखाया हुआ आपको ज़्यादा बेटर होगा, किताब में उतना डिटेल से नहीं बताया जाता है संज्ञा के बारे में। प्रॉपर noun व्यक्तिवाचक संज्ञा, कॉमन noun जातिवाचक संज्ञा, मटेरियल noun द्रव्यवाचक संज्ञा, एब्स्ट्रैक्ट noun भाववाचक संज्ञा, कलेक्टिव noun समूहवाचक संज्ञा। आपको कॉपी में नोट करते हुए चलना है, जो आगे आपको काम देगा, आपको पूरी एक कॉन्सेप्ट के साथ डायरी बन जाएगा, इस सबको लोड करते चलिएगा। और बात कर लेते हैं प्रॉपर noun, थोड़ा आज सिर्फ प्रॉपर noun का ही बात कर लेंगे, उसके बाद कल कॉमन noun का बात कर लेंगे। चलिए प्रॉपर noun किसे कहते हैं, फर्स्ट नंबर में लिखा है प्रॉपर noun, जैसे जैसे लिखा है वैसे वैसे आपको भी लिख लेना है कॉपी में, डेली लोड करते जाना है अपने अपने कॉपी में। लिखा है a proper noun is the name of person, place, things is called proper noun, यानी किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, जानवर तथा खास जगह का बोध करता है उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे कोई आदमी कहता है कि मैं पटना जा रहा हूँ, तो कोई खास जगह जा रहा है पटना, वो फिक्स बोलता है कि हम पटना जा रहे हैं, कोई नहीं ये जगह का नाम पहले ही बता दिया है तो खास जगह हो गया। उसके बाद नोट नंबर एक लिखा यह हमेशा सिंगुलर होता है। उसके बाद नोट नंबर दो, यानी कि किताब में ऐसे नहीं लिखा रहेगा। उसके बाद लिखा है किसी व्यक्ति की तुलना जब किसी ग्रेट पर्सन से की जाती है तब उसके पहले आर्टिकल्स लगता है। जैसे कोई महात्मा गांधी, नरेंद्र मोदी, ये सब ग्रेट पर्सन हो गया, जिसके पहले आर्टिकल्स मतलब होता है ए एन द, यानी कि ए एन द का प्रयोग किया जाता है। और उसमें ही लिखा है कि मेरा भाई सचिन तेंदुलकर जैसा है, यानी कि सचिन तेंदुलकर एक महान खिलाड़ी है, उससे इसको तुलना कराया गया है, इसीलिए इसमें मेरा भाई सचिन जैसा है, तो my brother is a Sachin. उसके बाद Sita is a Priyanka Chopra of the batch, यानी कि सब क्लास में ये सब एग्जाम्पल लिखाया जाता है पूरी कॉन्सेप्ट क्लियर के लिए। I am a Sachin Tendulkar, मैं एक सचिन तेंदुलकर हूँ। और बात कर लेते जो भी कॉन्सेप्ट है आपको मैं पूरी इस वीडियो में दूंगा और आपको डाटा पूरा लोड करते चलना है। नोट नंबर थ्री होगा, proper noun is starting capital letter से होता है, जैसे राम इज ए बॉय, तो ये गलत हो गया, कैपिटल लेटर यहाँ पे आर होना चाहिए, तो आर यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है। उसके बाद लिखा है capital letter Ram is a boy, तो यहाँ पे कैपिटल लेटर आर लिखा हुआ है, तो ये सही हो गया। उसके बाद I live in Sitamarhi, ये कैपिटल लेटर लिखा हुआ है, देखिए एस लिखा हुआ है ऐसे, ये गल, ये मतलब सही हो गया। और दूसरा नंबर अगर बात कर लिया जाए तो I live in Sitamarhi, तो ये गलत हो गया।
तो आज इतना ही रहने देते हैं, कल मैं आपको कॉमन noun से रिलेटेड पूरी जानकारी पढ़ाऊंगा। और एक बार आपको घुमा देते हैं, आप लोग को डाटा लोड कर लेना है, जैसे जैसे लिखा हुआ है आपको वीडियो को पॉज करके लिख लेना है। चलिए आज के लिए इतना दोस्तों, फिर मिलते हैं। अगर आईटीआई का काउंसलिंग का वीडियो आता है तो आपको कल अपलोड कर दिया जाएगा, और चैनल पर जितने नए स्टूडेंट्स हैं सब्सक्राइब कर लें।